तो छत्तीसगढ़ के सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूँ कि इस समय जो है शिक्षक के चौदह हज़ार पदों पर और जो है सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पदों पर जो है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए भर्ती होगा और ये दोनों ही भर्ती परीक्षा काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है आप में से हर एक स्टूडेंट्स के लिए। तो किस तरह से हम जो है छत्तीसगढ़ में शिक्षक के चौदह हज़ार और जो है सहकारिता विभाग के तीन हज़ार पोस्ट की तैयारी जो है आप कर सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता क्या होगा इन दोनों ही भर्ती परीक्षा में आवेदन करने के लिए, आयु सीमा कितना होगा, सिलेबस कौन कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे, किस तरह से हम जो है तैयारी कर सकते हैं, चयन प्रक्रिया सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरह से होने वाला है, सैलरी आपको कितना मिलेगा, आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि क्या होगा, वहीं आवेदन करने की लास्ट डेट जो है किस तरह से होने वाला है, किस तरह से आप एग्ज़ाम्स की तैयारी कर सकते हैं, किस तरह से जो है आपका सिलेक्शन होगा, सभी जानकारी सभी डिटेल्स आपको जो है इस वीडियोस में जो है मिलने वाला है। सो इस वीडियो को जो है आपको लास्ट तक देखना है। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं आपको कंप्लीट जानकारी जो है मिल पाएगा। अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ में शिक्षक के चौदह हज़ार वैकेंसीज़ के बारे में, चौदह हज़ार पोस्ट के बारे में, तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है भर्ती में से जो है एक भर्ती है। तो चौदह हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा में आवेदन करने के लिए सबसे पहले तो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। जी हाँ, सबसे पहले तो आपका ग्रेजुएशन से स्नातक की डिग्री कंप्लीट होना चाहिए। अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, स्नातक की डिग्री कंप्लीट हो चुका है, आप इसके लिए डेफिनेटली एलिजिबल हैं, आप आराम से इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ग्रेजुएशन यदि आपका कंप्लीट है, प्लस आपका जो है बीएड होना चाहिए, डीएलएड होना चाहिए और देन आपका जो है टेट एग्ज़ाम भी क्वालिफाइड होना चाहिए, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, तो आप जो है शिक्षक बन सकते हैं। इसके साथ सहकारिता विभाग भर्ती परीक्षा की बात करें तो सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है और ये तीन हज़ार पोस्ट तीन हज़ार वैकेंसीज जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। और ये पहली बार होगा जब आप सभी स्टूडेंट्स के लिए सहकारिता विभाग में तीन हज़ार भर्तियाँ, तीन हज़ार वैकेंसीज, तीन हज़ार अपडेट निकल कर आया हो। इससे पहले जो है आज तक के कभी भी सहकारिता विभाग में तीन हज़ार पोस्ट, तीन हज़ार वैकेंसीज जो है देखने को नहीं मिला हो। तो सहकारिता विभाग के तीन हज़ार पोस्ट में आवेदन करने के लिए सबसे पहले तो आपका जो है ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए। यदि हम बारहवीं पास हैं, बारहवीं आपका यदि माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर बोर्ड से हैं तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, तो भी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, फिर भी आप इसके लिए फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। और सैलरी की जहां तक अगर बात करें तो सहकारिता विभाग भर्ती परीक्षा का जो सैलरी होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर जो है चालीस हज़ार रुपये तक आपको जो है सैलरी मिलेगा और आपका सैलरी जो है बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ होने वाला है। सैलरी आपका जो है बढ़ बढ़ने ही वाला है, इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सैलरी कम होगा, बहुत ही ज़्यादा सैलरी आपको हाई फाई जो है सैलरी मिलने वाला है। तो तैयारी आपको एक बार करना है, प्रिपरेशन से एक बार करना है, हार्डवर्क एक बार ही करना है। तो जितना ज़्यादा आपका हार्डवर्क होगा, जितना ज़्यादा आपका मेहनत होगा, जितना ज़्यादा आपका स्टडी होगा, जितना ज़्यादा आपका प्रिपरेशंस होगा, सफलता और कामयाबी भी आपको उतने ही ज़्यादा मिल पाएगा। और जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे, जब तक आप तैयारी नहीं करेंगे, जब तक यदि आप हार्डवर्क नहीं करेंगे, तब तक आपको इसमें किसी भी प्रकार से सफलता या किसी भी प्रकार से कामयाबी या किसी भी प्रकार से आपको सक्सेस जो है नहीं मिलने वाला। हर एक चीज़ पॉसिबल है, हर एक चीज़ जो है मुमकिन है, अगर आप कोशिश करते हैं तो, अगर आप मेहनत करते हैं तो। वरना कोई भी चीज़ हो जो आपको इम्पॉसिबल लगेगा या नामुमकिन लगेगा, अगर आप तैयारी नहीं करते हैं तो, अगर आप मेहनत नहीं करते हैं तो। तो तैयारी पर ही जितना ज़्यादा हो सके कंसंट्रेट करना, मेहनत के ऊपर ही सबसे ज़्यादा बिलीव करना है और मेहनत करते रहना है, तैयारी करते रहना, बिना ये सोचे कि यार रिज़ल्ट बेहतर हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा, हमारा कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई होगा या फिर नहीं होगा। डेफिनेटली कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई हो पाएगा। बस आप तैयारी तो कीजिए, आप मेहनत तो कीजिए, आप हार्डवर्क तो कीजिए। अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं, अगर आप अच्छे से मेहनत करते हैं, अगर आप अच्छे से हार्डवर्क करते हैं, तो आज नहीं तो कल आपको कामयाबी, आज नहीं तो कल आपको डेफिनेटली की सफलता मिलेगा ज़रूर। आप ऐसे हर एक स्टूडेंट बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं, सक्सेस हासिल करना चाहते हैं, अपने सभी ख्वाबों को, अपने सभी ड्रीम्स को जो है पूरा करना चाहते हैं, लेकिन आप उन सभी सपनों को, उन सभी ड्रीम्स को जो है पूरा नहीं करना चाहते हैं। तो अगर आप काम नहीं करोगे तो किसी भी तरह से सपने पूरे नहीं होने वाले। सिर्फ सपने देखने से ना तो कोई सपने पूरे होने वाले हैं, ना कोई ड्रीम्स पूरे होने वाले हैं। ना जाने कितने रात आपको जग कर जो है पढ़ाई करना पड़ता है, मेहनत करना पड़ता है, हार्ड वर्क करना पड़ता है, तब जाके वो सभी सफलता, तब जाके वो सभी कामयाबी आपको मिलता है। आपको जब कोई सक्सेस हो जाता है इंसान, जब कोई कामयाब हो जाता है, आपको सिर्फ उनके सक्सेस नज़र आता है कि यार ये तो सक्सेस हो गया, या इन्हें बहुत रातों रात जो है फेम मिल गया है, या इनकी ज़िंदगी या किस्मत चमक गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। एक सक्सेस को पाने के लिए कितने सालों की मेहनत होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल होता है। कोई भी चीज़ हो एक ही बार में नहीं मिलता। मैं यही बोलता हूँ कि हर एक के लाइफ में वो चीज़ें थोड़ी ना होता है कि एक बार कोशिश करो, एक बार मेहनत करो तो अगली बार ही आपका कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स क्वालिफाई हो पाए, या आप आगे बढ़ पाएंगे या एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर लेंगे। जब आप लगातार उसके लिए काम करते रहोगे, लगातार उसके लिए मेहनत करते रहोगे, लगातार जब आप उसके लिए प्रिपरेशंस करोगे, स्टडी करते रहोगे, तब जाके वो सफलता, तब जाके वो कामयाबी, तब जाके आपके वो सभी सपने, तब जाके वो सभी ड्रीम्स आपके पूरे होंगे। सो वक्त जो है सबका आता है और उसके लिए थोड़ा सा वक्त लगता है। कोई बात नहीं, अभी आपके लाइफ में बहुत सारे दिक्कतें, आपके लाइफ में बहुत सारे प्रॉब्लम जो है, परेशानी जो है चल रहा है। एक टाइम आएगा, एक वक्त आएगा, एक समय आएगा जब आपका भी वक्त बदलेगा, आपका भी टाइम बदलेगा। सिर्फ भगवान के ऊपर ही भरोसा रखो। मुश्किल वक्त हर एक के लाइफ में आता है। आज आपके लाइफ में मुसीबत आया है, प्रॉब्लम्स आया है, तो एक दिन बहुत ज़्यादा सक्सेस और कामयाबी मिलेगा। बस कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स की तैयारी करते रहना है बिना किसी एक्सपेक्टेशंस के कि रिज़ल्ट बेहतर हो गया फिर नहीं होगा। मैं तो यही बोलता हूँ कि ज़िंदगी में जो भी आप बनना चाहते हैं या जो करना चाहते हैं वो कीजिए, क्योंकि एक समय के बाद आपको वो चीज़ रिग्रेट होगा, वो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा अफसोस होगा, यार हमने काश ये कर लिया होता क्या, फिर यार काश हमने वो कर लिया होता तो आज हम इस मुकाम पर होते या हमें कामयाबी या सक्सेस या हमें इस पोजीशन पर हो गए होते या हमें सक्सेस मिल गया होता। लेकिन जब आप लगातार कोशिश करोगे आपको कामयाबी जो है डेफिनेटली है कि मिलेगा ज़रूर। बस खुद के ऊपर जो है विश्वास करना, अपने आप के जो है अपने आप के ऊपर जो है भरोसा करना, फिर सभी चीज़ें पॉसिबल है देखना। आई होप वीडियोस आपको जो है पसंद आए हो। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जो है जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। मैं आपसे यही बोलना चाहता हूँ कि बस तैयारी अच्छे से करना, प्रिपरेशंस अच्छे से करना, हार्ड वर्क आपको जितना ज़्यादा हो सके उतना करना है और हर एक चीज़ जो है पॉसिबल है अगर आप कोशिश करते हो तो, अगर आप मेहनत करते हो तो, अगर आप हार्ड वर्क करते हो तो। आने वाला जो टाइम होगा, आने वाला जो समय होगा वो निश्चित तौर पर आज से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। Thank you so much. मिलते हैं किसी नए वीडियो में।